दूसर पांच ऐसे चीजे हैं जो कि Scram 11 को Himalayan चे अलग बनाती है सबसे पहली चीज ये है कि इसका जो टायर है ये 100 by 90 section का है Himalayan में आपको 90 by 90 section का टायर मिल जाता है और उपर से इसका जो रिम साथ है ये 19 इंचेस का Himalayan में आपको 21 इंचेस मिल जाता है दूसर जो दूसरा चेंज है वो है इसका Ground Clearance ये इस पर आपको 200 mm का Ground Clearance मिलता है जबकि Himalayan में 220 mm का Ground Clearance मिलता है All because of the bigger tire in Himalayan तीसरा चेंज ये है कि जो seat height है इसमें आपको 795 mm मिलता है Himalayan में आपको 800 mm मिलता है पाच में का difference है मैं बोलूँगा कि Himalayan का seat better है चोथा difference ये है कि इसका जो curve weight है दोस्तों ये Himalayan से कम है ये 185 kg का है Himalayan जबकि 199 kg का है और जो पांच वा difference है वो उसके suspension travel पर दोस्तों जो suspension travel scram में है वो है 190 mm का travel आपको मिल जाता है हमालान में आपको 200 mm का suspension travel मिल जाता है 10 mm का difference है और उतना जादा difference आपको लगे है ये भी काफी अच्छा suspension है